Khargone में अठहत्तर पर कोरोना पाजिटिव का आंकड़ा पहुंचने के बाद भी रेड जोन से ऑरेंज जोन में शामिल करने को लेकर सोशल मीडिया पर जमकर बहसबाजी हो रही है। वहीं कोरोना पाजिटिव के इतने बढ़ते आंकड़ों के बावजूद जिला प्रशासन की लापरवाही परेशानी का सबब बन सकती है।
जिस तरह अन्य राज्यों में वाहनों में ठूस ठूस कर मजदूरों को लाया गया, सोशल डिस्टेंस नियमों की धज्जियां उड़ाते यह नज़ारे अपने आप में जिला प्रशासन की लापरवाही उजागर करते नजर आ रहे हैं। खरगोन प्रशासन द्वारा सात सौ से अधिक मजदूरों को गुजरात सहित अन्य राज्यों से लाया गया, जिन्हें मेला मैदान में एकत्र कर जांच उपरांत अपने अपने घरों में जाने के लिए वाहनों से भिजवाया गया। आप देख सकते हैं जिस तरह बड़ी संख्या में मजदूरों को लाइन में खड़ा किया गया है, वह भी बिना सोशल डिस्टेंसिंग के। वहीं वाहनों को भी बड़ी संख्या में लाने ले जाने का काम किया जा रहा है। कहीं ना कहीं प्रशासनिक लापरवाही से कहीं ना कहीं प्रशासनिक लापरवाही के साथ साथ मनमानी नजर आती है, जबकि खरगोन से बाहर जाने की अनुमति पर कई तरह की पाबंदियां लगाकर लोगों को परेशान भी किया जा रहा है। मजदूर घर पहुंचने पर खुश है, हालांकि प्रशासनिक व्यवस्थापक मजदूरों को नियमानुसार सोशल डिस्टेंसिंग से घर तक भिजवाने की बात कह रहे हैं, जबकि लापरवाही साफ नजर आ रही है। S W twenty four news के लिए फरीद शेख की खास रिपोर्ट।
अच्छा,
मतलब कि लॉकडाउन लगने से जो बैठ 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 के खाने में वही बैठ बैठ के जो भी कमाया बैठ के ही खा गए। वहाँ से जैसे तैसे करके निकल आए। अब ऐसे भी जा रहे घर घर पे। आप
कितने दिन हो गए थे वहाँ?
करीबन दो महीने से बैठे,
क्या परेशानी आ रही थी वहाँ?
बस खाने पीने की, काम धंधा कुछ नहीं, बैठ के जो भी कमाया तो वही बैठ के खा गए।
कितने लोग हो तुम?
बाईस जन।
अच्छा, अब कहाँ जा रहे हो?
आप घर पे जा रहे हैं।
कहाँ का?
घुघरे खेड़ी।
क्या नाम है आपका?
कालू।
ये कोविड नाइन्टीन महामारी के तहत जो अन्य प्रदेशों में खरगोन जिले के मजदूर फंसे हुए हैं, उनको लाने की व्यवस्था की जा रही है प्रशासन की ओर से। वर्तमान में ये गुजरात में जो मजदूर फंसे हुए हैं जिले के, उनको प्रशासन के माध्यम से विभिन्न बसें भेजकर लाया जा रहा है। यहाँ पे उनकी स्क्रीनिंग हो रही है स्वास्थ्य विभाग के माध्यम से और उसके बाद इनको इनके गंतव्य स्थल तक भेजा जा रहा है।
अभी कितने लोग आए हैं आप?
अभी रात में और अभी सुबह ग्यारह बजे तक साढ़े सात सौ लोग आ चुके हैं और बसों पे भी मजदूर आना बाकी है।
क्या नाम है आपका?
नीरज अमझरे, तकनीकी सहायक, जिला पंचायत खरगोन।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।